नमस्कार, मैं गोपाल कृष्ण ठाकुर, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा, महाराष्ट्र से हूँ और आज आपके साथ आपके पाठ्यक्रम कोड 507 के विषय Shiksharthiyo ke Sanskritik Vikas पर Samuday का Prabhav पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हूँ। Shiksharthiyo ke Sanskritik Vikas पर Samuday का Prabhav, जब यह अवधारणा हम अपने मन में लाते हैं, विचार करते हैं, तो यहाँ पर दो तत्व हैं, दो अवधारणाएँ हैं जिसको प्रारंभ में ही स्पष्ट कर लेना उचित प्रतीत होता है। समुदाय, जैसा कि हम सभी जानते हैं, समुदाय, समाज या समूह, इन सब की अवधारणाएँ ऐसी होती हैं जिसके बारे में सभी व्यक्ति सहजता से, सरलता से अपने विचार व्यक्त करते हैं। अगर हम शाब्दिक व्युत्पत्ति के आधार पर जाएँ तो समुदाय को अंग्रेजी भाषा में कम्युनिटी कहते हैं, जो कॉम तथा म्यूनिस दो शब्दों से मिलकर बना है। कॉम का अर्थ है एक साथ, टुगेदर, तथा म्यूनिस का अर्थ है सेवा करना, टू सर्व। इस प्रकार समुदाय का अर्थ है एक साथ सेवा करना, टू सर्व टुगेदर। अगर हम इसी बात को थोड़ा और व्यापक अर्थ में समझने की चेष्टा करें तो समुदाय एक निश्चित स्थान या भूभाग में रहने वाले व्यक्तियों के ऐसे समूह को कहते हैं जिसकी एक संस्कृति होती है, एक जैसी जीवन प्रणाली होती है, जो अपनी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति समुदाय के भीतर ही पूरी कर लेते हैं। इस प्रकार समुदाय के सभी सदस्यों के मन में एक वयं भावना, अर्थात अपनापन की भावना, सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस की भावना होती है और समुदाय के प्रति आपस में सभी सदस्यों के प्रति एक प्रकार का निष्ठा भाव होता है, वफादारी का भाव होता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो जो एक स्थापित परिभाषा के तौर पर लिया गया है कि एक निश्चित स्थान या भूभाग में, उसमें थोड़ी सी तब्दीली, थोड़ा सा परिवर्तन इस अवधारणा में, खास करके आईसीटी के डेवलपमेंट के बाद, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इंटरनेट, इन सब के प्रादुर्भाव के बाद में हुआ है। अब एक जैसे समुदाय आईसीटी के प्रादुर्भाव की वजह से, इंटरनेट की कनेक्टिविटी की वजह से सुदूर देशों में, विश्व के कोने-कोने में, अलग-अलग कोने में रहने के बावजूद भी एक दूसरे से जुड़े रह सकते हैं। इसलिए भौगोलिक भूभाग, अ, का जो तत्व है उसे हम हटा करके भी समुदाय की अवधारणा को समझ सकते हैं।
एक जैसी संस्कृति का होना, एक जैसी जीवन प्रणाली का होना और कॉमन इंटरेस्ट, एक जैसी जीवन में एक जैसे लक्ष्य का होना, यह बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है। हम इस प्रकार इसे समझ सकते हैं जैसे शिक्षकों का समुदाय होता है, वकीलों का समुदाय होता है, डॉक्टर्स का समुदाय होता है, या फिर कुछ धार्मिक आधार पर, धार्मिक मान्यताओं के आधार पर भी समुदाय का वर्गीकरण होता है। तो जब हम Shiksharthiyo ke बालकों के व्यक्तित्व पर सांस्कृतिक विकास उनका जो होता है, व्यक्तित्व के कई पहलू होते हैं, शारीरिक विकास है, मानसिक विकास है, बौद्धिक विकास है, उसी तरह से सांस्कृतिक विकास है। तो जब हम सांस्कृतिक विकास की बात करते हैं और समुदाय का क्या प्रभाव उस पर पड़ता है, तो इस के बारे में आगे चर्चा करने से पहले एक बार संस्कृति की अवधारणा को स्पष्ट कर लेना भी समीचीन प्रतीत होता है, उचित प्रतीत होता है। यूँ तो कई सारी पारिभाषिक शब्दावलियाँ हैं, परिभाषाएँ हैं जिनके माध्यम से संस्कृति शब्द को स्पष्ट किया जाता है। हम यहाँ इसे इस तरह से देख सकते हैं कि संस्कृति जीवन जीने की एक विधि होती है। जैसा कि जो भोजन हम खाते हैं, जिस प्रकार खाते हैं, जो कपड़े हम पहनते हैं, जो भाषा हम बोलते हैं, जिस उपासना पद्धति को हम अपनाते हैं, पूजा पाठ करना या फिर मस्जिद में जाना, मंदिर में जाना, गिरजाघर में जाना, अलग-अलग पद्धतियाँ होती हैं हमारी उपासना की। ये सभी हमारी संस्कृति के द्योतक होते हैं। संस्कृति दरअसल उस विधि का प्रतीक है जिसके आधार पर हम सोचते हैं, हम कार्य करते हैं। इसमें वे सभी अमूर्त, अभौतिक, इंटैंजिबल भाव और विचार भी सम्मिलित हैं जो हम एक परिवार और समाज के सदस्य होने के नाते उत्तराधिकार में प्राप्त करते हैं। कला, संगीत, साहित्य, वास्तुविज्ञान, शिल्पकला, दर्शन, धर्म, विज्ञान आदि सभी संस्कृति के प्रकट पक्ष होते हैं। यद्यपि संस्कृति में रीति रिवाज, परंपराएँ, पर्व, जीने के तौर तरीके और जीवन के विभिन्न पक्षों पर व्यक्ति विशेष का अपना दृष्टिकोण भी सम्मिलित होता है। संस्कृति मानव जनित मानसिक पर्यावरण से संबंध रखती है। अगर हम इन सब बातों को देखें, इनके निचोड़ में जाएँ, तो यह मानव जनित जो मानसिक पर्यावरण है, जिसमें सभी अभौतिक अमूर्त उत्पाद एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को प्रदान किए जाते हैं, हस्तांतरित किए जाते हैं। संस्कृति में मनुष्यों द्वारा प्राप्त सभी आंतरिक और बाह्य व्यवहारों के तरीके समाहित होते हैं। ये चिन्हों द्वारा भी स्थानांतरित किए जा सकते हैं, जिनमें मानव समूहों की विशिष्ट उपलब्धियाँ भी अंतर्निहित होती है।
संस्कृति किसी समाज के वे सूक्ष्म संस्कार हैं जिसके माध्यम से लोग परस्पर संप्रेषण करते हैं, विचार विमर्श करते हैं, विचार विनिमय करते हैं और जीवन के विषय में अपनी अभिवृत्तियों और ज्ञान को दिशा देते हैं। संस्कृति के बारे में अगर हम और चर्चा करना चाहें तो संस्कृति हमारे जीने और सोचने की विधि में हमारी अंतस्थ प्रकृति की अभिव्यक्ति है। यह हमारे साहित्य में, धार्मिक कार्यों में, मनोरंजन में, आनंद प्राप्त करने के अन्य तरीकों में भी परिलक्षित होती है, देखी जा सकती है। संस्कृति के दो भिन्न उपविभाग कहे जा सकते हैं, एक तो भौतिक पक्ष इसका होता है और दूसरा अभौतिक होता है। भौतिक तो वह पक्ष होता है जो टेंजिबल होता है, जो प्रत्यक्ष होता है, जिसे हम अपने संवेदी ग्रंथों से अनुभूत करते हैं। भौतिक संस्कृति को सभ्यता भी कह, कहते हैं। वो हमारे जीवन के भौतिक पक्षों से इस प्रकार संबंधित होते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे हमारी वेशभूषा, भोजन, घरेलू सामान, जिन चीज़ों को हम अपने जीवन में व्यवहार में लाते हैं, ये सभी हमारे संस्कृति के भौतिक पक्ष कहलाते हैं। वहीं अभौतिक संस्कृति का संबंध हमारे विचारों, आदर्शों, भावनाओं और विश्वासों से है, हमारी आस्था की पद्धति से है, हम जिसमें विश्वास रखते हैं उन चीज़ों से है। अब जब ये सारी विशिष्टताओं की बात हमने की तो निश्चित रूप से ये विश्व बहुत ही व्यापक है, विशाल है, इवन अपना देश भी बहुत विशाल है। इसका जो सामाजिक विविधता है इस देश में, तो एक समाज से दूसरे समाज, एक देश से दूसरे देश में संस्कृति की ये जो विशेषताएँ होती हैं ये बदलती रहती हैं। उदाहरण के लिए हमारे अभिवादन की विधियों में, जैसे हम अगर किसी अपने से बड़े से या अपने समकक्ष से मिलते हैं तो नमस्ते, नमस्कार, प्रणाम, या फिर चरण स्पर्श करके या हाथ मिला करके या अस्सलाम वालेकुम जो भी, या गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग कहते हैं, ये सारी हमारी विधियाँ अभिवादन की होती हैं। इसी प्रकार मानव जीवन के अन्य व्यवहार की भी हमारी अलग-अलग विशिष्ट विधियाँ होती हैं। तो हम अगर देखें तो हमारे अभिवादन की विधियों में, हमारे वस्त्रों में, खाने की आदतों में, पारिवारिक संबंधों में, सामाजिक धार्मिक रीति रिवाजों और मान्यताओं में अपने देश की जो परिपाटी है उसको अगर हम तुलना करें पश्चिमी देशों से या मध्य पूर्वी देशों से या विश्व के किसी भी अन्य देशों से अगर हम तुलना करें तो हम पाते हैं कि भिन्नता होती है। सच कहें तो किसी भी देश के लोग अपनी विशिष्ट सांस्कृतिक परंपराओं के द्वारा ही पहचाने जाते हैं। आप अपने देश में भी पाएंगे, अगर हम पंजाब चले जाएं तो वहाँ पर लोगों के कपड़े पहनने का तरीका, अगर हम पूर्वोत्तर प्रांतों में जाएं, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, वहाँ कर के लोगों के खाने पीने का, कपड़े पहनने का तरीका, और वहीं तमिलनाडु, केरल यहाँ चले जाएं तो उनके खाने पीने या कपड़े पहनने के तौर तरीके में भी काफ़ी अंतर होता है। दरअसल ये सारी चीज़ें जो सांस्कृतिक तत्व हैं, समाज की विशिष्टताएं हैं, इन सब को संरक्षित भी किया जाता है और आगे हस्तांतरित भी किया जाता है। कैसे? तो संस्कृति का विकास एक सामाजिक अथवा राष्ट्रीय संदर्भ में होने वाली ऐतिहासिक एवं ज्ञान संबंधी प्रक्रिया व प्रगति पर आधारित होता है। अब समुदाय और संस्कृति की अवधारणा पर हमने थोड़ी चर्चा की और जैसा कि हमने अभी चर्चा की कि यह आगे की पीढ़ी में हस्तांतरित भी किया जाता है संस्कृति के तत्वों को, सांस्कृतिक विशेषताओं को, सांस्कृतिक विकास की प्रक्रिया को भी सायास योजनाबद्ध तरीके से कोई भी समाज अपने विद्यालयों के माध्यम से, कोई भी समुदाय अपने विद्यालयों के माध्यम से संचालित करता है। तो हम देखें कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 और इसके प्रोग्राम ऑफ एक्शन उन्नीस में बच्चों के व्यक्तित्व के विकास एवं उनमें अंतर्निहित संभावनाओं की पहचान कर उन्हें संवर्धित करने के लिए शिक्षा के सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य पर बल दिया गया है। अब यह सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य जो होता है तो इसको हम शिक्षा से जोड़ करके जब देखते हैं तो हम पाते हैं कि समुदाय की स्थानीय लोक कथाएं होती हैं, उनके लोक संगीत होते हैं, लोक गीत होते हैं, पहेलियां होती है, खेल कूद की विधियां होती हैं। इन सब में बच्चों के सांस्कृतिक विकास एवं समग्र व्यक्तित्व के विकास हेतु सीखने की अपार संभावनाएं होती हैं। समुदाय के सदस्यों के साथ शिक्षक व शिक्षार्थियों को अगर अवसर मिले तो उनके साथ अंतःक्रिया करने से, इंटरैक्शन करने से, उनके साथ अपने अनुभवों को साझा करने के माध्यम से व्यक्ति बहुत कुछ स्वयं ही सीख सकता है। शिक्षार्थी के सांस्कृतिक विकास में समुदाय की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। स्थानीय संस्कृति का अध्ययन यदि बारीकी के साथ सूक्ष्म स्तर पर किया जाए तो संस्थागत ज्ञान की बहुत ही सुदृढ़ बुनियाद स्थापित हो सकती है। मैं उदाहरण के तौर पर एक उल्लेख करना चाहूँगा, जैसे कि एक काला हांडी में बच्चियों के एक खेलने कूदने की एक विधि होती है, वो लोग एक परंपरा है जिसमें कि वो आपस में जब खेलती हैं तो एक दूसरे से वो स्थानीय मछलियों के नाम, स्थानीय फसलों के नाम पूछती हैं, एक पूछती हैं, दूसरी बताती हैं, वह उनके खेल कूद का एक तरीका होता है। अब देखिए, यह सांस्कृतिक तत्व है, समाज की परंपरा, समुदाय की परंपरा में अंतर्निहित है खेल कूद का तौर तरीका, लेकिन इससे सीखने की कितनी रोचक विधि अपनाई जा सकती है विद्यालयी वातावरण में भी कि अगर इसके माध्यम से बच्चों को खेल-खेल में स्थानीय प्रकृति से, स्थानीय परिवेश से, स्थानीय समुदाय के बहुत सारे संस्कारों से सहज भाव से अवगत कराया जा सकता है और बच्चों के लिए यह बिल्कुल ही उबाऊ प्रक्रिया नहीं होगी, बल्कि पूरी रुचि के साथ बच्चे फसलों के नाम, प्रकृति के में उपस्थित पेड़ पौधों के नाम, मछलियों के, अन्य जीव जंतुओं के नाम, इन सबको बच्चे सहजता से सीख सकते हैं। अब यह सारा कुछ शिक्षक पर निर्भर करता है कि शिक्षक किस प्रकार स्थानीय इतिहास, लोक परंपराएँ, लोक कला, लोक शिल्प आदि में जो अपार शैक्षिक संभावनाएँ अंतर्निहित होती हैं, इसका उपयोग शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को रोचक और आनंददायी बनाने के लिए कैसे किया जाए। यह चाहे शिक्षक तो बड़े ही आराम से, बहुत ही सहजता से बच्चों को ज्ञान प्राप्त करने के, ज्ञान के सृजन करने के अवसर प्रदान कर सकते हैं। हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में जितने भी पर्व त्योहार मनाए जाते हैं, लोहड़ी है, होली है, दिवाली है, दशहरा है, या फिर ईद है, क्रिसमस है, इन सब का हमारे देश के बदलते मौसम से, हमारे यहाँ उपजाए जाने वाले फसलों से, मानसून के आने से, मानसून के जाने से, इन सबसे बहुत ही गहरा संबंध होता है। लोहड़ी का त्यौहार है, एक फसल जब तैयार होती है तो फिर उस पर, उसके अंत में इस त्यौहार का आयोजन होता है। उसी प्रकार से अन्य आप सभी जानते हैं। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पर्व त्योहार मनाने की परंपरा को लोक जीवन के साथ के जो उनके संबंध हैं उसके शैक्षिक महत्व को शिक्षक समझाए। स्थानीय खेल एवं उनके माध्यम से विभिन्न जानकारियों को संरक्षित करने एवं ज्ञान को विकसित करने की कई अनूठी विधियाँ हैं जिसको गढ़ा जा सकता है, जिसका प्रयोग किया जा सकता है और बच्चों के, शिक्षार्थियों के शिक्षण अधिगम सीखने के अनुभव को अत्यधिक रोचक बनाया जा सकता है। शिक्षकों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है इसमें बच्चों के, शिक्षार्थियों के Sanskritik Vikas के हेतु। स्थानीय समुदाय की संस्कृति, इतिहास का ज्ञान होना आवश्यक है शिक्षकों को। शिक्षार्थियों को भावी जीवन हेतु तैयार करने के लिए यथोचित सांस्कृतिक मूल्यों का विकास का होना अत्यंत आवश्यक है। इसके लिए बहुत सी हम सब के मन में कई अपुष्ट अवधारणाएँ, पूर्व धारणाएँ होती हैं, कई मिथ्स होते हैं, कल्पित अवधारणाएँ होते हैं। यह भी एक सावधानी बरतने की ज़रूरत है कि शिक्षक उन मिथक, मिथ्स आदि से थोड़ा बचे और शिक्षार्थियों को यथार्थ का बोध करने में, भावी जीवन के लिए आवश्यक ज्ञान एवं कौशल प्राप्त करने में सहायता प्रदान करे।
इसके लिए यह बहुत आवश्यक है, अपेक्षित प्रयत्न क्या-क्या किए जाएं, इस पर भी थोड़ा सोचा जाए। तो यह है कि विद्यालयी क्रियाकलापों में पढ़ने के अलावे जो कक्षागत शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया होती है, इसके अलावे खेलकूद या अन्य क्रियाकलाप होते हैं, उसमें यह चाहिए कि स्थानीय समुदाय के सांस्कृतिक क्रियाकलापों को स्थान दें। स्थानीय समुदाय से बच्चे भी आते हैं, वे अपने परिवार में बड़े होते होते सांस्कृतिक जो विभिन्न गतिविधियां होती हैं उसको सहजता से आत्मसात किए होते हैं, कर रहे होते हैं और अगर विद्यालय में भी उन क्रियाकलापों को स्थान दिया जाए तो बच्चों को अपने समुदाय की संस्कृति को, अपने समाज की संस्कृति को आत्मसात करने में सहायता मिलेगी। समय-समय पर विद्यालयों में सांस्कृतिक मेला का आयोजन किया जा सकता है। उसमें स्थानीय नेताओं को, लोगों को, शिक्षार्थियों के अभिभावकों को, सामुदायिक जो अच्छे लोग हैं, नेतृत्व प्रदान करते हैं, उनको निमंत्रित किया जा सकता है, उनके विचारों को सुना जा सकता है, उनसे संस्कृति के, इतिहास के, परंपराओं के बारे में जाना जा सकता है। इसके अतिरिक्त शिक्षार्थियों को स्थानीय समुदाय के साथ अंतःक्रिया का भी अवसर प्रदान करना उचित होगा, इंटरैक्शन का अवसर प्रदान करना उचित होगा। इसके लिए उन्हें चाहिए विद्यालय को, विद्यालय के प्रबंधकों को, शिक्षकों को कि स्थानीय समुदाय में भ्रमण की व्यवस्था करवाएं, उन्हें स्थानीय समुदाय के इतिहास, उनकी संस्कृति, परंपराएं, शिल्प, कला आदि से संबंधित सूचनाएं प्रदान करें। शिक्षार्थियों को स्थानीय समुदाय और उनके परिवेश में उत्पन्न होने वाली प्रकृति संबंधित, फसलों से संबंधित या अन्य समस्याओं के बारे में भी जानने का अवसर प्रदान करना चाहिए और पुस्तकीय ज्ञान से यथार्थ अनुभव को जोड़ने का भी अनुभव प्रदान करना चाहिए। हम सब का प्रयत्न होना चाहिए शिक्षक होने के नाते शिक्षाई, शिक्षा की व्यवस्था को सुचारू रूप से संचालित करने के उपक्रम में लगे होने के नाते कि बच्चों को हम पारंपरिक अध्ययन सामग्री भी प्राप्त करने के अवसर प्रदान करें। स्थानीय लोकगीत, लोक कथाओं, पहेलियों आदि के माध्यम से पुस्तकीय ज्ञान सहित शिक्षार्थियों के समग्र व्यक्तित्व विकास में समुचित सहायता प्रदान करें। पारंपरिक ज्ञान और अध्ययन विधियाँ काफ़ी रोचक होती हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं और जो बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं, हर समुदाय में कुछ ना कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं, सर्वोत्तम प्रथाएं होती हैं, उन सबको संकलित करें, उन्हें प्रसारित करने हेतु समुचित उपाय करें। ये सारे कार्य हम सब अगर करें तो हम पाते हैं कि विद्यालय और समुदाय के मध्य एक इंटरफेस बना करके, अंतरफलक बना करके वर्तमान संदर्भ में पारंपरिक संस्कृति को पुनर्जीवित करने में हम मदद कर सकते हैं। दरअसल ये जो हमारे सांस्कृतिक तत्व होते हैं, यह Shiksharthiyo के व्यक्तित्व को पूर्णत्व प्रदान करते हैं, पूर्णता प्रदान करते हैं। हम सभी एक व्यक्ति के तौर पर जब बड़े होते हैं तो अपने आप को अपनी पृष्ठभूमि से, जिस सामाजिक सामुदायिक पृष्ठभूमि से आते हैं, उससे जोड़ करके देखते हैं। हमारी पहचान होती है हमारा समुदाय, हमारी पहचान होती है हमारे समाज की पृष्ठभूमि। जिस प्रकार हम अपने नाम के साथ सरनेम लगाते हैं, परिवार के जो सरनेम लगाने की परिपाटी है, तो परिवार के साथ हम अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं, हम पहचानते हैं, हम अपने व्यक्तित्व को उससे जोड़ करके देखते हैं। उसी प्रकार अपने समुदाय से भी हम अपने आप को जोड़ करके देखते हैं, अपने समाज से भी जोड़ करके देखते हैं, अपने देश से अपने व्यक्तित्व को, अपनी जो वैयक्तिक पहचान है उसको जोड़ करके देखते हैं। तो इसमें यह बड़ा ही आवश्यक है कि हम आइसोलेशन में कंपार्टमेंटलाइज्ड एजुकेशन न प्राप्त करें, न अपने Shiksharthiyo को कंपार्टमेंटलाइज्ड एजुकेशन, बिल्कुल जो वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइज्ड एजुकेशन होती है, यानी कि मतलब बिल्कुल एक चीज़ हम कर रहे हैं, एक विषय को पढ़ रहे हैं, तो उससे इतर और किसी चीज़ का ज्ञान ही नहीं है। दुर्भाग्य से आजकल के विद्यालयी परिवेश में हम सब अगर थोड़ा गौर करें तो हम पाते हैं कि हमारे जो बच्चे हैं, हमारी भावी पीढ़ी के लोग हैं, उन्हें अगर हम अपने जो उनके जीवन काल में नहीं रहे वो महापुरुष गण, और अगर हम उनके बारे में पूछें तो हम पाते हैं कि उन्हें उनका भी ज्ञान बहुत सारे संदर्भों में नहीं होता है। कई बार तो ऐसा होता है कि आप नोट दीजिए, उस पर महात्मा गांधी की तस्वीर है और उनसे उनके बारे में पूछिए तो बहुत से बच्चे वो भी बता पाने में असमर्थ होते हैं। तो यह एक बड़ी ही चिंतनीय स्थिति है कि हमारी अगली पीढ़ी ऐसे ना विकसित हो कम से कम। यह बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि जो हमारी भावी पीढ़ी है, हमारी अगली पीढ़ी है, हमारे देश के, हमारे समाज के भावी नागरिक हैं, वे सभी हमारे समाज के बारे में, हमारे समुदाय के बारे में, हमारी संस्कृति के बारे में, उसके इतिहास के बारे में, हमारे समुदाय ने अपने आप को, अपने अस्तित्व को बचाए रखने में व आगे विकसित होने में जितना भी कुछ प्रयत्न किया है उसके बारे में समग्र जानकारी प्राप्त करें।
और दरअसल हम अपने समुदाय में ही उन सभी तत्वों को ढूंढ सकते हैं जिन तत्वों के माध्यम से समुचित शिक्षा प्रदान की जा सकती है। हमारे जो शिक्षार्थी हैं, हमारी अगली पीढ़ी के जो बच्चे हैं, उन सब के व्यक्तित्व को सजाया जा सकता है, संवारा जा सकता है। और इन सब के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम वो सारे उद्यम करें, वो सारे उपक्रम करें जो कि हमारे Shiksharthiyoं को उनकी संस्कृति को जानने में मदद कर सके, उनके व्यक्तित्व का समग्र व संतुलित विकास हो सके। उनमें हर समुदाय की कुछ विशिष्टताएँ होती हैं, उनमें सहानुभूति की भावना विकसित हो, सहनशीलता की भावना विकसित हो, समाज सेवा एवं त्याग आदि अनेक सामाजिक गुणों का विकास हो सके, वे भविष्य में सकारात्मक गुणों से युक्त होकर देश व समाज के विकास में अपना सार्थक योगदान कर सकें। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम सभी पढ़ते आए हैं, पढ़ाते आए हैं, परोपकाराय फलन्ति वृक्षाः, परोपकाराय वहन्ति नद्याः, परोपकाराय दुहन्ति गावः, परोपकारार्थम इदं शरीरम। अर्थात इसके माध्यम से हम यह कहते हैं कि यह जीवन जो है यह परोपकार के लिए बना हुआ है। जिस प्रकार वृक्ष में फल होते हैं परोपकार के लिए, नदियाँ बहती हैं, जल देती हैं मनुष्यों को परोपकार के लिए, गायें दूध देती हैं, यह सारा जो उपक्रम है, यह समाज है, यह शरीर है, यह मानव जीवन है, यह परोपकार के लिए है। यह एक गुण है, यह एक तत्व है जिसकी चर्चा मैं कर रहा हूँ। ऐसे अनेक तत्व हमारी संस्कृति में हैं, हमारे समाज में, हमारे समुदाय में होते हैं, जिनको हम समुचित तरीके से शिक्षा की प्रक्रिया के माध्यम से अगली पीढ़ी में विकसित कर सकते हैं, हस्तांतरित कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।